दोस्तों, बिहार कर्मचारी चयन आयोग बीएसएससी की ओर से अभी अभी न्यू नोटिस जारी किया गया है। ये जो नोटिस संबंधित है दोस्तों, एग्जाम डेट को लेकर, टाइम टेबल को लेकर, तो चलिए फटाफट आप सभी यहाँ से फुल ऑफिशियल नोटिस देखिए। आप देखिएगा दोस्तों, बीएसएससी मिशन मोड में आ गया है, एक एक करके जितने भी भर्ती प्रक्रिया है सभी को कंप्लीट किया जा रहा है। तो अब आप सभी मिशन मोड में अच्छे से तैयारी में लग जाइए। अगर आपका सपना है सरकारी नौकरी का तो अगले छः महीना आपके लिए बेहतर ऑप्शन है। तो चलिए फटाफट आप सभी ऑफिशियल नोटिस सबसे पहले देखिए। तो चलिए बिहार एसएससी को ऑफिशियल वेबसाइट पर, और अभी देखिएगा तो देर रात अभी कुछ ही देर पहले नोटिस जारी किया गया है। और दोस्तों आप सभी ये बताइए कि आपके अनुसार सीबीटी वाला पैटर्न बेस्ट है या फिर ओएमआर सीट वाला, आप किसके पक्ष में, आप सभी अपनी राय अधिक से अधिक कमेंट करके बताइए। आपके अनुसार सीबीटी बेस्ट है या फिर ओएमआर सीट, आप सभी अधिक से अधिक कमेंट करके बताइए। आप में से कुछ स्टूडेंट का ये रहता है कि सर जी सीबीटी बेस्ट है, कुछ का रहता है ओएमआर सीट, इसको लेकर आपकी क्या राय है, आप अपनी राय बताइए। तो चलिए यहाँ से दोस्तों सूचना पर नोटिस बोर्ड पर क्लिक करते हैं। और देखिए आप सभी नई वैकेंसी की भी इंतजार कर रहे हैं, तो बहुत सारी नई वैकेंसी भी आ रही है। तो नई वैकेंसी के बारे में भी इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं। अगले एक महीने में बिहार एसएससी में अच्छे खासे पदों पर, बम्पर पदों पर, यानी चालीस हज़ार पोस्ट वाली भी वैकेंसी आ रही है। तो चलिए सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को इस वीडियो में अपडेट देने वाले हैं। तो पहले तो आप सभी एग्जाम डेट को लेकर, फुल शेड्यूल को लेकर यहाँ से चलिए आप सभी नोटिस देखिए। तो यहाँ पर आप सभी देखिएगा नोटिस तो ये आज ही डेट का है, कुछ देर पहले जारी किया गया। यहाँ पर आप सभी देखिएगा तो संबंधित जिला अनुसार ये है, तो क्या कुछ है हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को फुल डिटेल्स में बताने वाले हैं। और इसका सिलेबस क्या कुछ है, पैटर्न क्या कुछ है, हर एक चीज़ आप सभी चलिए देखिए। ये जो संबंधित है दोस्तों नोटिस कार्यालय परिचालित पोस्ट से संबंधित है, तो आप सभी नई वैकेंसी की भी इंतजार कर रहे हैं तो उसके बारे में भी आप सभी को बताने वाले हैं। और आप में से बिहार एसएससी इंटर लेवल वाले कौन कौन है, आप सभी फटाफट कमेंट करके बताइए। तो यहाँ पर देखिएगा संबंधित जिला तो बेगूसराय, भोजपुर, बक्सर, दरभंगा, जमुई, जहानाबाद, कैमूर, मुजफ्फरपुर, नवादा, रोहतास, सहरसा, सारण, सुपौल, शेखपुरा, पटना। तो यहाँ पर देखिएगा टाइम टेबल दिया हुआ है, हर एक चीज़ के बारे में आप सभी को बताने वाले हैं। और देखिए आपको तैयारी कैसे क्या करना है, तो फुल प्रिपरेशन हर एक चीज़ के बारे में आप सभी को बताने वाले हैं। और आप में से जो भी फॉर्म भरे हैं तो आप सभी फुल तैयारी के लिए हमारे एप्लीकेशन Success Planet के साथ जुड़ सकते हैं। देखिए इसका पैटर्न थोड़ा अलग है, तो आप सभी अगर पैटर्न के अनुसार तैयारी कीजिएगा तो अगले एक डेढ़ महीने में आपको सरकारी नौकरी मिल जाएगा, क्योंकि देखिएगा अभी एग्जाम लिया जाएगा फिर इसका तुरंत रिजल्ट आएगा और कुछ इसमें है ही नहीं, बस आप एग्जाम पास कीजिएगा, इसके बाद आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बाकी जिला का देखिएगा तो यहाँ पर दिया हुआ है। तो चलिए यहाँ से आप सभी फुल नोटिस देखिए। तो यहाँ पर आप देखिएगा बिहार कर्मचारी चयन आयोग आवश्यक सूचना है, यहाँ से आप सभी डेट देख सकते हैं, तो जो कि आज के डेट का अभी देर रात नोटिस जारी किया गया है। तो फाइनली देखिएगा दोस्तों बिहार एसएससी में जितने भी भर्ती प्रक्रिया पेंडिंग है सभी को एक एक करके कंप्लीट किया जा रहा है। अब देखिए आप सभी सीरियस होकर तैयारी में लग जाइए। अगर आप अभी भी सीरियस होकर तैयारी में नहीं लगेगा तो फिर देखिएगा आठ दस साल बाद इंटर लेवल की वैकेंसी आई है तो ये भी आपके हाथ से चला जाएगा, क्योंकि कुछ दिनों के बाद इंटर लेवल से संबंधित इसी तरह से डायरेक्ट नोटिस आएगा, फिर परीक्षा हर एक चीज़ लिया जाएगा। तो आप में से इंटर लेवल वाले कौन कौन है फटाफट कमेंट करके बताइए।
उसके बारे में भी आगे आप लोगों को अपडेट देने वाले हैं। पहले आप ये नोटिस देखिए। तो यहाँ पर देखिएगा राज्य में कार्यालय परिचारी परिचारी विशिष्ट संबंधित यहाँ पर है, तो विरुद्ध नियुक्तियों की, यानी देखिएगा तो ये बिहार SSC ग्रुप D संबंधित नोटिस है। तो इसमें देखिएगा पटना हाईकोर्ट का डिसीजन आने के बाद 2019 में, तो देखिए 2019 में ये डिसीजन आया कि बिहार में जो भी सरकारी नौकरी है, चाहे ग्रुप डी का ही क्यों ना हो, एग्जाम के आधार पर सिलेक्शन लिया जाए। तो देखिएगा ये एक अच्छी पहल है, क्योंकि देखिएगा पहले क्या होता था, जिला आधार पर बिहार में जितने भी अड़तीस जिला है सबका अलग अलग नोटिफिकेशन जारी किया जाता था, फिर इसके बाद सिलेक्शन होता था। तो यहाँ पर हाईकोर्ट का डिसीजन आने के बाद जो भी देखिएगा पहले फॉर्म फिलअप किए थे, चाहे 2018, 19 या 20, जब भी फॉर्म फिलअप किए थे, तो यहाँ पर देखिएगा वन टाइम मेजर के आधार पर क्या किया जा रहा है, बिहार एसएससी आयोग के माध्यम से 2023 में फॉर्म फिलअप कराया गया था। तो यहाँ पर देखिए 31 मार्च 2023 से पहले जो भी फॉर्म फिलअप किया तो वन टाइम मेजर के आधार पर सबको एग्जाम देना है। तो विभिन्न विभागों जिला की रिक्तियों को भरने हेतु विज्ञापन के आलोक में पूर्व में आवेदन समर्पित करने वाले आवेदकों को वन टाइम मेजर के आधार पर यहाँ पर एग्जाम लिया जा रहा है। देखिए आप में से जो भी इस पोस्ट के लिए फॉर्म फिलअप कर लिया, आप अपने आप को लकी समझिए, इसलिए कि देखिए आपको सरकारी नौकरी बहुत कम मार्क्स पर होने जा रहा है। इसका पैटर्न अलग है, टोटल 100 क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, जिसमें से 30 क्वेश्चन मैथ ही है, 30 क्वेश्चन हिंदी है। तो देखिए आपको मैथ की अच्छे से तैयारी कर लेना है, जिससे आपको 30 में से 24-25 भी क्वेश्चन बन जाएगा, क्योंकि मैथ ही ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप पूरा स्कोर कर सकते हैं। जीके में कोई लिमिट नहीं है। और इसके बाद देखिएगा हिंदी है 30, तो हिंदी देखिएगा एप्लीकेशन पर आप लोगों को फुल वीडियो आज मिल जाएगा, यानी जितने भी चैप्टर है सभी का। और एट आठवीं और दसवीं का आपको लेखक का नाम भी देख लेना, तीन चार क्वेश्चन उससे भी पूछ दिया जाएगा। मैथ का भी फुल आप लोगों को पाँच छः दिन में जितने भी टॉपिक इसमें बारह से पंद्रह टॉपिक दिया हुआ है, सबका वीडियो सब कुछ आप लोगों को प्रोवाइड करवा देते हैं। और आपको क्या करना है, देखिए इसमें ज़्यादा टफ लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा, इस चीज़ को आप थोड़ा ध्यान दीजिए। इसमें देखिएगा तो यहाँ पर सिलेबस पैटर्न के बारे में यहाँ से आप सभी देखिएगा। चलिए पहले आप ये सिलेबस देख लीजिए, फिर आगे आप लोगों को बिहार एसएससी इंटर लेवल नई वैकेंसी को लेकर भी बताने वाले हैं। तो देखिए इसमें सिलेबस कैसे है, यहाँ पर देखिएगा मैथ है तीस अंक है, जितने भी इसमें देखिएगा दस बारह चैप्टर है, हर चैप्टर से तीन चार क्वेश्चन करके पूछा जाएगा। सबसे अधिक नंबर सिस्टम यानी दस क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इसको आपको अच्छे से देख लेना। नंबर सिस्टम में वास्तविक संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय पूर्णांक, ये देखिएगा टॉपिक जो है नंबर सिस्टम के अंतर्गत है। इसके बाद वर्गमूल घनमूल हो गया, यहाँ से भी तीन तीन क्वेश्चन पूछा जाएगा, प्रतिशत से तीन, लाभ हानि से तीन क्वेश्चन। तो ये सब का वीडियो आप लोगों को अगले पाँच छः दिन में पूरा करवा देते हैं एग्जाम से पहले। और आप क्या कीजिएगा, उसको अच्छे से दो तीन बार वीडियो को देख करके रिविजन कर लीजिएगा। तो होगा क्या कि इसमें ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आएगा, आप पूरा का पूरा बना लीजिएगा। इसके बाद जीके है, तो जीके में देखिए history, polity, geography, economics, current affair से कुछ क्वेश्चन, वर्तमान में नियुक्ति कौन क्या है, ये सब चीज़ें खेल से रिलेटेड पूछा जाएगा। इसके बाद हिंदी है, तो हिंदी में देखिए व्याकरण से ही ज़्यादा क्वेश्चन रहेगा, चार पाँच क्वेश्चन आपको हिंदी साहित्य यानी लेखक ये सब चीज़ें पूछा जा सकता है। इसमें नौवीं दसवीं का पूछा जाएगा, कुछ यहाँ पर आठवीं लेवल पर भी पोस्ट है तो उसका आठवीं से रिलेटेड पूछा जाएगा। तो ये सब वीडियो सब कुछ आप लोग को एप्लीकेशन पर प्रोवाइड करवा देते हैं। कोर्स का प्राइस ढाई सौ से भी कम है, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय तो है नहीं, तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप सभी हमारे एप्लीकेशन Success Planet के साथ जुड़ जाइए, वहाँ पर एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा, लॉगिन कीजिएगा और फिर आपको सबसे ऊपर में ही बिहार SSC इंटर लेवल का बैनर इस तरह से दिखेगा। तो इसको जिस तरह से आप शॉर्ट को यूट्यूब वीडियो देखते हैं, इसमें लेफ्ट राइट स्क्रॉल करते उसी तरह से कीजिएगा। फिर आपको तीसरे चौथे नंबर पर कार्यालय परिचारिका कोर्स का बैनर दिखेगा, आप सभी ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी पढ़ के दे दीजिए एग्जाम। और इसके बाद देखिएगा नौवीं दसवीं का नोट्स सब कुछ पहले से दिए हुए हैं, तो ये सब पढ़ लीजिए जो भी आपको समय है, जिससे होगा क्या कि बाकी स्टूडेंट के कंपेयर में थोड़ा बेहतर कीजिएगा और आपका रिजल्ट हो जाएगा। इसमें देखिए ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाला, लेकिन ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा तो ये नहीं है कि आपका तीस चालीस पे हो जाएगा रिजल्ट, आपको मार्क्स ठीक ठाक लाना पड़ेगा सौ में से। तो देखिए यहाँ पर ये तो हो गया सिलेबस के बारे में। अब देखिए यहाँ पर जो भी कार्यालय परिचारी पोस्ट से संबंधित फॉर्म फिलअप के पहले यानी ओल्ड वालों के लिए है तो वन टाइम मेजर के आधार पर परीक्षा संबंधित देखिएगा सात अगस्त को नोटिस जारी किया गया था कि पंद्रह सितंबर को दो पाली में परीक्षा लेंगे। प्रथम पाली था आठवीं क्लास के लिए और सेकेंड पाली दसवीं क्लास के लिए। इसमें थोड़ा संशोधन हुआ है। अब देखिए संशोधन किस प्रकार से हुआ है, तो अपरिहार्य कारणवश यहाँ पर संशोधन है। आठवीं स्तर का देखिएगा पंद्रह सितंबर 2024 को परीक्षा है, दसवीं कक्षा स्तर का उन्नीस सितंबर 2024 को परीक्षा है। अब देखिए आप में से जो नई वैकेंसी यानी कार्यालय परिचारी बिहार SSC ग्रुप D के इंतजार में है, तो दोस्तों बहुत जल्द बिहार कार्यालय परिचारी की भी चालीस हज़ार पदों पर वैकेंसी आ रही है, तो उसके बारे में भी हम आप लोगों को अपडेट देने वाले हैं कब तक आ रही है, इसलिए आप सभी फटाफट चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जुड़ जाइए। और ये जो चालीस हज़ार नई वैकेंसी आएगी इसकी फुल तैयारी आप लोगों को यूट्यूब पर भी करवाने वाले हैं, तो देर किस बात की, फटाफट चैनल सब्सक्राइब करना है, जुड़ जाना है और आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो जो आप में से ओल्ड वैकेंसी के लिए पहले से फॉर्म फिलअप किया है तो आठवीं क्लास के लिए आपकी परीक्षा पंद्रह सितंबर को है, दसवीं वालों के लिए उन्नीस सितंबर को। तभी भी देखिएगा आपके पास बीस दिन का समय है, तो आप सभी जे फटाफट एप्लीकेशन के साथ जुड़ करके जो सिलेबस है उस अनुसार तैयारी कर लीजिए, जिससे बाकी स्टूडेंट के कंपेयर में आपको मार्क्स अच्छा आ जाए और आपका रिजल्ट हो जाए। परीक्षा का देखिएगा टाइम टेबल बारह से दो बजे दो घंटे का परीक्षा है, उन्नीस सितंबर को भी दो घंटे की परीक्षा है। यहाँ पर जिला का लिस्ट है, संबंधित जिला अपना जिला का यहाँ से नाम देख लीजिए। परीक्षा केंद्र कहाँ है, तो परीक्षा केंद्र बापू परीक्षा परिसर कुम्हरार पटना में इसका आयोजन किया जाएगा। देखिए हाल ही में अभी पटना में क्या है कि एक सेंटर बनाया गया है, यहाँ पर पच्चीस हज़ार लगभग अभ्यर्थियों की क्षमता एक ही सेंटर पर। तो ये देखिएगा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बनाया गया है, तो बापू परीक्षा परिसर कुम्हरार पटना में, तो यहीं पर आप लोगों की परीक्षा ली जाएगी। एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड देखिए परीक्षा से एक सप्ताह पहले बिहार SSC को ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएगा। बाकी यहाँ पर देखिएगा तो अभ्यर्थियों को निर्देश दिया गया, अद्यतन सूचना है तो आप सभी बिहार SSC को ऑफिशियल वेबसाइट देखते रहे। तो फाइनली आज देखिएगा तीस अगस्त को नोटिस जारी कर दिया गया। अब देखिए आप में से जो भी इंटर लेवल वाले हैं, देखिए इंटर लेवल परीक्षा को लेकर देखिएगा बिहार SSC की ओर से पहले ही ये नोटिस जारी किया गया है कि सीबीटी परीक्षा लेंगे। तो अभी देखिएगा कंपनी ये सब चीज़ों पर डिसाइड चल रही है, जैसे ही कुछ निर्णय होगा फिर हम आप लोगों को बता देंगे। सीबीटी एग्जाम के बारे में भी देखिएगा जब बिहार SSC की ओर से नोटिस जारी किया गया था तो बहुत पहले आप लोगों को बताए थे कि इस बार आप लोगों की इंटर लेवल की परीक्षा सीबीटी होगी।
रही बात इंटर लेवल की, देखिए इंटर लेवल में भी आपके पास लगभग ढाई महीने का समय है। अभी देखिएगा बिहार SSC का मेन टारगेट है कि जो भी भर्ती प्रक्रिया है उसको अगस्त 2025 से पहले यानी बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कंप्लीट करना है। तो अभी देखिएगा जो डिले हो रहा है पीटी एग्जाम में, पीटी एग्जाम जैसे होगा तुरंत रिजल्ट, रिजल्ट के बाद तुरंत मेंस एग्जाम, तुरंत टाइपिंग टेस्ट, तुरंत इसके बाद फाइनल रिजल्ट आएगा और आप लोगों का जो सरकारी नौकरी का सपना है पूरा हो जाएगा। इंटर लेवल की भी एप्लीकेशन पर कोर्स उपलब्ध है, आप सभी जुड़ जाइए। यहाँ से दोस्तों ये नोटिस आप सभी देख लिए, बिहार SSC ग्रुप D post से संबंधित है और बिहार SSC group D post की चालीस हज़ार पदों पर कुछ ही महीनों में यानी जल्द ही वैकेंसी आ रही है। तो इसलिए आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए जिससे आपका सरकारी नौकरी का जो सपना है पूरा हो पाए। यहाँ से दोस्तों आप सभी फुली नोटिस देख लिए, अच्छे से हर एक चीज़ के बारे में समझ में आ गया।